ipl 2024 का कारवां सवाई मान सिंह स्टेडियम से उठकर अब एक बार फिर से वानखेड़े स्टेडियम पर आ पहुंचा है। अगर हम बात करें वानखेड़े स्टेडियम पर होने वाले मुकाबले की, तो यहां पर मुंबई इंडियंस सामने होगी किसके? दिल्ली कैपिटल्स के सामने। इन दोनों का सूरत हाल ipl 2024 में बद से बदतर होता जा रहा है। मुंबई इंडियंस का अभी जीत का खाता खोलना बाकी है, तीन मुकाबले खेल चुके हैं, तीनों में हार का सामना करना पड़ रहा है। ये जीत हार तो लगे रहते हैं, लेकिन मुंबई इंडियंस में बड़ी कमियां, बड़ी खामियां दिख रही हैं। वो ऑन the paper team की मजबूती या कमजोरी पर नहीं है, ऐसा नहीं नजर आ रहा है कि ये टीम में लूपहोल है, बल्कि टीम में गठबंधन की कमी है, टीम में एकजुटता की कमी है, टीम में रस की कमी है। कोई खिलाड़ी कुछ और सोच रहा है, कोई कुछ खिलाड़ी कुछ और सोच रहा है। टीम में यूनिटी की कमी है, टीम में एक दूसरे के मर मिटने के ख्याल की कमी है। ये जो cricket होता है वो टीम गेम होता है। जब तक आप एक दूसरे के सफलता को एंजॉय नहीं करते हो, आनंद नहीं उठाते हो, तब तक आप जीतते नहीं हो। ऑन द पेपर आप चाहे जितनी भी मजबूत टीम बना लो। एमआई की टीम ipl 2024 की सबसे मजबूत, सबसे सुदृढ़, सबसे भयावह टीम ऑन द पेपर है, इसमें कोई दो राय नहीं। अगर ये टीम प्लेऑफ में नहीं पहुंचेगी तो ये हार्दिक पांड्या की विफलता होगी बतौर कप्तान, ये मार्क बाउचर की विफलता होगी बतौर कोच, ये आकाश अंबानी की विफलता होगी बतौर आप कह सकते हैं टीम के मालिक के रूप में कि वो फैसले जो लिए हैं वो घातक साबित हो गए। बड़े सवाल उठ रहे हैं मुंबई इंडियंस के खेमे में कि भैया आखिरकार जीत आएगी कैसे, अभी खाता भी नहीं खुला है। और उससे भी बड़ी बात और खास बात कि इनके खिलाफ रिकॉर्ड टीम बनाती जा रही है, 277 रन इनके गेंदबाजी अटैक के खिलाफ बनाए। ये बात नहीं है कि आप जीते या हारे, शर्मसार शर्मनाक कर देने वाला प्रदर्शन आ रहा है। फिर अगले मुकाबले में लोएस्ट टोटल ipl 2024 की टीम आपकी बनाकर जाती है, मतलब कुछ तो गड़बड़ है और बड़ी गड़बड़ है। टीम में टैलेंट की भरमार है, लेकिन वो टैलेंट ग्राउंड पर प्रदर्शित नहीं हो पा रहा है। क्यों? क्योंकि भैया मन मुटाव है। जब तक ये मन मुटाव दूर नहीं होगा चीजें सही नहीं होंगी। वहीं दिल्ली कैपिटल्स की बात करें, इनके लिए सब कुछ ठीक है, इनके लिए मनमुटाव बिल्कुल नहीं है, इनके लिए कप्तान पंत है, इनके लिए उद्देश्य है कि पंत के लिए जीतना है, पंत का ये जो ipl 2024 का संस्करण है उसको यादगार बनाना है। दोनों टीमों का अपोजिट है चीजें। यहां पर ऑन द पेपर डीसी काफी कमजोर है, लेकिन दिल्ली कैपिटल्स के पास उद्देश्य है और ये उद्देश्य उनको यूनाइट करके ipl 2024 में बेहतर प्रदर्शन करने के लिए प्रेरित कर सकता है। हालांकि वो प्रदर्शन अभी तक आ नहीं पाया है क्योंकि टीम में बहुत कमियां हैं, बहुत कमजोरियां हैं, बहुत खामियां हैं, उसको दूर करना है। खासकर बल्लेबाजी विभाग में काफी निर्भरता है डेविड वार्नर के ऊपर। अब थोड़ा बहुत पंत भी चलने लगे, लेकिन अभी बहुत कुछ इनको दूर करना है। वहीं एमआई बहुत कुछ नहीं है उनके अंदर कमियां खामियां, लेकिन एकजुटता की कमी है, उद्देश्य की कमी है।
वो लाना है इनको। देखना दिलचस्प रहेगा कि आज के मुकाबले में कौन किसके ऊपर भारी पड़ता हुआ दिखाई देगा। लेकिन हम अपने इस वीडियो में बात करेंगे कि कौन किसके ऊपर भारी पड़ेगा, यानी कि किसकी टीम ऑन द पेपर कितनी मजबूत है, कहां पे मुकाबला होगा, Pitch Report क्या है, हाई स्कोरिंग ग्राउंड होगा कि नहीं होगा, इन सभी बातों पर चर्चा करेंगे। दोनों टीमों के Playing 11 पर नजर डालेंगे, हेड टू हेड आंकड़े पर आंकड़े पर भी नजर डालेंगे कि भैया आखिरकार किसका पलड़ा मनोवैज्ञानिक तौर पे किसके ऊपर भारी होने वाला है मुकाबला शुरू होने से पहले। इन सभी बातों पर हम चर्चा करेंगे। लेकिन वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आप सभी व्यूअर्स से यही आग्रह है, यही अनुरोध है कि अगर आपको हमारे अपडेट्स पसंद आते हो तो वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब, हाँ अगर आप Facebook पेज पे वीडियो देख रहे हो तो Facebook पेज को भी फॉलो कर लीजिएगा, कमेंट सेक्शन में कमेंट दाग दीजिएगा कि आज की विजेता टीम कौन सी है। आ जाते हैं सबसे पहले हेड टू हेड आंकड़े पर नजर डाल लेते हैं। MI vs DC, दोनों टीमें आपस में 33 बार ipl के इतिहास में भिड़ी हैं, जिसमें मुंबई इंडियंस का पलड़ा साफ तौर पे दिल्ली कैपिटल्स के ऊपर भारी पड़ता हुआ दिखाई दे रहा है। 18 मुकाबलों में बाजी मुंबई इंडियंस ने मारी है, तो वहीं 15 मुकाबलों में दिल्ली कैपिटल्स विजेता बनी है। देखना दिलचस्प रहेगा कि ये एमआई जो मनोवैज्ञानिक तौर पे बढ़त बनाकर इस मुकाबले में उतरेगी, खासकर होम ग्राउंड होने के बावजूद, होम ग्राउंड होना और भी मनोवैज्ञानिक तौर पे बढ़त को मजबूत कर देगा, कैसा प्रदर्शन आता है? क्या वो तीन मुकाबले जो हारे हैं, जो उनका आत्मविश्वास गिरा है, उससे उठ पाएंगे कि नहीं उठ पाएंगे, ये सवाल ये निशान है। मनोवैज्ञानिक तौर पे बढ़त थोड़ा सा हार्दिक पांड्या वाली टीम का ज्यादा होने वाला है, क्योंकि अभी हेड टू हेड आंकड़ों पर नजर डाला हमने, उसमें उनका पलड़ा भारी है। अब बात कर लेते हैं प्रोबेबल 11 की कि भैया संभावित 12 होगा क्या। इस संभावित 12 में बहुत सारी तब्दीलियां, बहुत सारे उलटफेर इनको करने पड़ेंगे। वो क्या है वो देख लेते हैं। यहां पर आप देख रहे हैं रोहित शर्मा, ईशान किशन ओपन करेंगे, Surya, Tilak Varma, Hardik Pandya, Tim David, Romario Shepherd, Coetzee, Piyush Chawla, Jasprit Bumrah, Maphaka, Akash Madhwal. लेकिन ये संभावित बारह जो उतरने वाली है उस हिसाब से है। इसमें कुछ और तब्दीलियां की जा सकती हैं, जैसे कि मफाका को बाहर करके उनकी जगह रोमारियो शेफर्ड, ब्रेविस को बाहर करके उनके जगह नेहाल वधेरा को खिलाया जाता खिलाया जा सकता है, जिससे ये टीम और मजबूत और सुदृढ़ और भयावह और ऑन द पेपर खतरनाक दिख सकती है। हाँ, आपने बिल्कुल ठीक सुना, ये रोमारियो शेफर्ड मफाका की जगह खेले, ये डेवाल्ड ब्रेविस की जगह अगर नेहाल वधेरा खेलें तो अब बैटिंग डेप्थ इंक्रीज हो जाएगा। गेंदबाजी में मफाका से किसी भी दिन बेहतर गेंदबाज रोमारियो शेफर्ड हो सकते हैं, उनसे बल्लेबाजी भी अच्छा कर सकते हैं, हिटिंग भी कर सकते हैं लास्ट के ओवरों में, तो एक बेहतर बैलेंस प्रदान करेंगे। वहीं नेहाल वधेरा के आने से एक ऐसा बल्लेबाज मिल जाएगा, अगर आपका विकेट जल्दी गिरा तो स्पिन को बेहतर खेल सकता है, तेज गेंदबाजी को बेहतर खेल सकता है, फिनिशेस कर सकता है, बहुत लिमिटेशंस नहीं है उनकी बल्लेबाजी में, जिस कारण से डेवाल्ड ब्रेविस से वो बेहतर विकल्प होंगे। वहीं अगर हम दिल्ली कैपिटल्स के संभावित बारह की बात करें तो वो कुछ इस प्रकार होने वाली है। David Warner, Prithvi Shaw, जे फ्रेसर मैकगर्क या से होप में से कोई एक, जे फ्रेसर मैकगर्क के खेलने के चांसेस ज्यादा हैं क्योंकि भैया वो इंपैक्ट देंगे यहां पर। ऋषभ पंत नंबर चार, ट्रिस्टन स्टब्स पांच, अभिषेक पोरल छह, सात पे अक्षर पटेल, कुलदीप यादव का फिटनेस टेस्ट होगा, अगर वो पास हो जाएंगे तो वो खेलेंगे। सुमित कुमार की जगह ईशांत शर्मा, खलील अहमद, मुकेश कुमार, एनरिक नॉर्किया। हाँ, एनरिक नॉर्किया की जगह झायर रिचर्डसन भी खेल सकते हैं क्योंकि नॉर्किया का फॉर्म नहीं है। नॉर्किया को खिलाना एक गेंदबाज एक्स्ट्रा इसलिए लेकर ये खेलेंगे क्योंकि यहां पर मिचेल मार्श चोटिल है, नहीं खेलते हुए दिख रहे हैं। अदरवाइज यहां पर नॉर्किया की जगह आप कुमार कुशाग्र को भी खेलते हुए देख सकते थे। तो ये इनकी प्लेइंग बारह है। कुलदीप यादव का फिटनेस टेस्ट होगा, वो खेलेंगे, उस पर निर्भर करेगा फिटनेस टेस्ट पास कर पाए हैं नहीं कर पाए। उसके अलावा यहां पर शे होप या जे फ्रेसर मैकगर्क आ सकते हैं, किसकी जगह मिचेल मिचेल मार्श जो कि चोटिल है। बाकी बहुत बदलाव यहां पर नहीं होने वाले। अगर हम Pitch Report की बात करें तो यह मुकाबला वानखेड़े स्टेडियम पर होने वाला है। बैटिंग फेस्ट ये माना जाता है, खूब सारे स्कोर बनने वाले हैं। सूर्य कुमार यादव वापसी कर रहे हैं, भैया उनके लिए काफी यादगार ये पिच है, यहां पर वो खूब सारे स्कोर करते हैं। अगर हम बात करें कौन सी टीम का पलड़ा किसके ऊपर भारी है, कौन सी टीम किसके ऊपर मजबूत है ऑन the paper, तो वहां पर साफ तौर पे मुंबई इंडियंस दिल्ली कैपिटल्स के मुकाबले भारी है। मुंबई इंडियंस के पास बुमराह है, मुंबई इंडियंस के पास कोएट्जे हैं, मुंबई इंडियंस के पास इवन आप बात करो तो आकाश माधवाल भी हैं। बेहतर उनकी गेंदबाजी है, बेहतर उनकी बल्लेबाजी है, या यूं कहें सबसे विध्वंसक उनकी उनकी बल्लेबाजी है, बस यूनिटी की कमी है। देखना दिलचस्प है कि क्या यूनिटी की वजह से यह मुकाबला दिल्ली कैपिटल्स के, के खिलाफ भी हार जाएंगे, क्योंकि ऑन द पेपर एमआई बहुत मजबूत है, लेकिन वो जो ड्रॉबैक है, आत्मविश्वास जो गिरा है, उसके कारण आप कह सकते हैं कि 50-50% का ये मुकाबला है। स्ट्रेंथ वाइज मुंबई इंडियंस काफी भारी है, लेकिन दिल्ली कैपिटल्स वापसी करना जानती है, दिल्ली कैपिटल्स लिमिटेशंस के साथ खेलना जानती है, और मुंबई इंडियंस का आत्मविश्वास गिरा है, मुंबई इंडियंस में यूनिटी की कमी है, मुंबई इंडियंस के प्लेयर प्लेयर एक दूसरे के खेल के लिए खेलते हुए नहीं दिखाई दे रहे हैं, जिस कारण से उनके चांसेस डिक्रीज हो जाते हैं। 50-50% का मुकाबला आ जाता है, 50% दिल्ली कैपिटल्स, 50% मुंबई इंडियंस, पलड़ा किसी के का किसी के ऊपर भारी नहीं है। देखना एक दिलचस्प मुकाबला होने की उम्मीद है, देखना दिलचस्प रहेगा कि कौन मुकाबला बाजी मारता है, क्या मुंबई इंडियंस खाता खोल पाएगी या दिल्ली कैपिटल्स आगे अपना जीत का कारवां बढ़ा पाएगी। लेकिन 50% चांसेस। कमेंट सेक्शन में कमेंट आपका आप अपना दाग दीजिएगा कि कौन मुकाबला आज का जीतने वाला है। मिलते हैं अगली रिपोर्ट में, तब तक आप अपना ध्यान दें, सुरक्षित रहें, स्वस्थ रहें, मस्त रहें। जय हिंद, जय भारत।
अगर ये वीडियो आपको पसंद आया हो तो इसे लाइक और शेयर करें और cricket से जुड़ी अन्य जानकारियों के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।